दोस्तों, गर्मियाँ आ रही हैं और ये समय है गुड़हल में अच्छी फ्लावरिंग लेने का। हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Mahakal Organic पर। दोस्तों, हम आपको कुछ टिप्स बताएंगे जिससे आप अपने गुड़हल के प्लांट्स में पूरी गर्मी और बरसात ढेर सारे फूल ले सकते हैं। गुड़हल में जब फूल लगे होते हैं तो यह बड़ा ही मनमोहक लगता है। मार्च की शुरुआत से ही फ्लावरिंग होने लगती है। विंटर में गुड़हल डोरमेंसी में चला जाता है और फ्लावरिंग नहीं करता है। मार्च के समय में आपको अपने पौधे की अच्छी केयर करनी चाहिए ताकि आने वाले समय में अच्छी फ्लावरिंग होती रहे। सारी केयर टिप्स आपको वीडियो में मिलेंगी, बस आप इस वीडियो में बने रहिए। इस समय आप गुड़हल का नर्सरी से पौधा लाकर लगा सकते हैं। बसंत व बरसात ये दो मौसम होते हैं, इसमें आप किसी भी प्रकार का पौधा ग्रो कर सकते हैं और यही सबसे ज़्यादा सुटेबल टाइम होता है। गुड़हल कई कलर्स में आता है, जिनमें लाल, पीला, सफ़ेद, गुलाबी ये प्रमुख वैरायटीज़ होती हैं। ये आपको देसी और हाइब्रिड दोनों मिल जाता है। हाइब्रिड थोड़ा सा महंगा होता है और जो देसी होता है वो थोड़ा सा सस्ता होता है। अब अगर आपको अपने गुड़हल के पौधे पर अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग लेनी है तो पौधे को फुल सनलाइट में रखें, क्योंकि यह गर्मियों का पौधा होता है। गर्मियों में फ्लावरिंग करता है तो इसे फुल सनलाइट चाहिए होती है। साथ में डेली पानी देते रहें ताकि मिट्टी नम रहे, सूखे नहीं। अगर आपके प्लांट की मिट्टी गीली रहे तब आपको पानी नहीं देना है। धूप की कमी होने पर इसमें जो पत्ता छेदक होता है, मिलीबग्स होते हैं, एपिड्स होते हैं, ऐसे ये कीड़े लग जाते हैं। अगर आपके पौधे में मिलीबग्स लगे हुए हैं तो सबसे पहले आपको अपने पौधे के ऊपर डिटर्जेंट के घोल का अच्छी तरीके से स्प्रे करना है। इससे होता यह है कि जो एपिड्स और मिलीबग्स होते हैं इनके ऊपर एक कवरिंग होती है, वो हट जाती है। इससे इनके ऊपर अगर किसी हम दूसरी दवा का स्प्रे करते हैं तो आसानी से ये जो होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो अब इतना कर लेने के बाद आपको इसके ऊपर नीम ऑयल का स्प्रे करना है। नीम ऑयल का स्प्रे करने से जो एपिड्स होते हैं, मिलीबग्स होते हैं, इनकी मात्रा जो होती है बहुत ज़्यादा सीमित हो जाती है। अगर आपके पौधे पर ज़्यादा मात्रा में मिलीबग्स या एपिड्स हैं तो इन पर आप हर तीसरे चौथे दिन ट्रीटमेंट करते रहिए और ऐसा आपको लगभग डेढ़ से दो हफ्ते करना है, जिससे कि आपका जो पौधा है एक बार पूरी तरीके से जितने भी छोटे मोटे कीड़े होते हैं उनसे फ्री हो जाए। अगर आपके पौधे छोटे गमले में लगे हुए हैं तो यह समय है आप उन्हें बड़े पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं। अगर आपने पहले कभी कटिंग लगाई हो तो कटिंग को भी आप इस समय शिफ्ट कर सकते हैं।
गुड़हल के लिए 12 से 14 इंच का जो पॉट होता है सबसे बेस्ट रहता है। पौधे को रिपोर्ट करते समय मिट्टी और गोबर खाद को इक्वल मात्रा में मिलाकर गमले में भरें। पौधे को रिपोर्ट करते समय आपको उसकी रूट्स को डिस्टर्ब नहीं करना है। इस समय रूट्स स्लो डेवलप होती हैं। अगर उसका रूट बॉल ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया तो प्लांट शॉक में जा सकता है या कभी-कभी मर भी सकता है। हमेशा पौधा अर्ली मॉर्निंग या शाम के समय रिपोर्ट करना चाहिए। अगर आपको अपना पौधा घना करना है तो तीन से चार महीने में एक बार सॉफ्ट प्रूनिंग करते रहना चाहिए। आप हैंड प्रूनिंग करना चाहते हैं तो सॉरी, जो हार्ड प्रूनिंग होती है उसे करना चाहते हैं तो आप हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं, नहीं तो जो सॉफ्ट प्रूनिंग है उसे आपको करना चाहिए। सॉफ्ट प्रूनिंग आप कभी भी कर सकते हैं, किसी भी मंथ में कर सकते हैं, लेकिन हार्ड प्रूनिंग जो होती है उसको केवल और केवल जो ग्रोथ का समय होता है उसी समय करना चाहिए। जैसे कि अगर इस समय आप हार्ड प्रूनिंग करेंगे तो उतना बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, लेकिन यही हार्ड प्रूनिंग आप बरसात आने के समय करेंगे तो आपको इसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इस समय आप केवल सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हैं। सॉफ्ट प्रूनिंग करने से जो ग्रोथ होती है वो अच्छी होती है, उस साथ में उसमें जो ब्रांचिंग होती है वो बढ़ जाती हैं। पौधे को हमेशा ग्रीन रखने के लिए उसमें आ रही डेड लीव्स और फ्लावरिंग को हटाते रहना चाहिए। इससे ग्रोथ नहीं रुकती और डिजीज़ भी कम आती हैं। पौधे पर पानी भी स्प्रे करते रहना चाहिए और स्प्रे हमेशा सुबह करना चाहिए, शाम के समय नहीं करना चाहिए। शाम के समय करेंगे तो जो मॉइस्चर होता है लंबे समय तक रिटेन रहेगा पौधे के ऊपर, जिससे जो डिजीज़ हैं वो ज़्यादा आएंगी। अगर आप सुबह करते हैं तो ये पूरे दिन का जो मॉइस्चर होता है मेंटेन रहता है और धूप में जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है। जितना पेड़ों के लिए लाभदायक होता है उतना पेड़ों के पास रहता है। नए प्लांट्स में कभी भी आपको रूट प्रूनिंग या ब्रांच प्रूनिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप नए प्लांट लेके आते हैं तो उनमें जो ग्रोथ होती है वो पहले हो जाने दीजिए। आप किसी पॉट में लगा रहे हैं उसमें लगा दीजिए, फिर तीन से चार महीना रुकिए, जब उसमें ग्रोथ होने लगे तब आप सॉफ्ट प्रूनिंग का यूज़ कर सकते हैं। हार्ड प्रूनिंग का हमने आपको महीना बता दिया। बरसात के समय में आपको जो हार्ड प्रूनिंग है वो करनी चाहिए। गुड़हल में अच्छी फ्लावरिंग के लिए उसे एक महीने में दो से तीन मुट्ठी गोबर की खाद दें, साथ में एक चम्मच चाय या कॉफ़ी भी मिला लें, क्योंकि जो गुड़हल के पौधे होते हैं इन्हें थोड़ी सी एसिडिक जो ज़मीन या मिट्टी चाहिए होती है, तो जो आप कॉफ़ी या चाय मिलाएंगे उससे ये जो मिट्टी है वो थोड़ी सी एसिडिक बनी रहेगी।
छनी हुई चाय आपको नहीं मिलानी है। छनी हुई चाय कैसी होती है, जो आप चाय बना लेते हैं उसके बाद जो बच जाती है उसको नहीं यूज़ करना है। आपको डायरेक्ट जो बाज़ार से चाय आती है उसका यूज़ करना है। एक से डेढ़ चम्मच, एक चम्मच काफ़ी होती है, इससे कम कर सकते हैं, इससे ज़्यादा मत कीजिएगा क्योंकि इससे ज़्यादा यूज़ करने पर आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स दिखाई पड़ सकते हैं। तो जो बची हुई आपकी चाय होती है उसका आप कंपोस्ट में यूज़ कर लीजिए, कंपोस्ट में बढ़िया काम करेगा। अगर आपके पौधे में फ्लावरिंग कम हो तो आपको केले के छिलकों का फर्टिलाइज़र देना चाहिए। केले के छिलकों का फर्टिलाइज़र आप दो प्रकार से दे सकते हैं। एक तो आप सूख जो केले के छिलके होते हैं उनको धूप में सुखाकर या छाँव में सुखाकर उनको दरदरा मिक्सी में पीस लीजिए, फिर उसे दीजिए, या आप उसका जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है वो बनाकर दीजिए। अगर आप किसी जैसे कि गोबर की खाद होगी उसके साथ दे रहे हैं तो आप जो सूखा है उसको दीजिए। बाकी अगर आप पानी के साथ दे रहे हैं तो पंद्रह से बीस दिन में एक बार पानी के साथ दे सकते हैं। जो केले के छिलके होते हैं इसमें पोटेशियम होता है जो कलियां बनाने के लिए ज़रूरी होता है। अगर आपका पौधा रूट बाउंड हो गया है तो आपके पौधे को रिपोर्ट नहीं करना है। अगर आप गार्डनिंग में एक्सपर्ट हैं तो आप किसी भी समय इसकी रिपोर्टिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बिगनर हैं या थोड़ी बहुत गार्डनिंग करते हैं तो आपको अभी जो है वो रूट बाउंड की को नहीं हटाना है। आपको क्या करना है कि अगर रूट बाउंड होगा तो पौधा अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं करेगा। तो उसका एक सोल्यूशन है कि आप एक या दो दिन हल्का सा जो मॉइस्चर है मिट्टी का उसको ख़त्म हो जाने दीजिए, फिर उसकी अच्छी तरीके से दो से ढाई इंच जो मिट्टी है उसको क्या कर दीजिए, गुड़ाई कर दीजिए अच्छी तरीके से। इससे क्या होगा कि जो ऊपर वाली जड़ें होंगी वो कट जाएंगी, सारी रूट्स डिस्टर्ब नहीं होंगी। फिर उसमें गोबर की खाद आदि जो फर्टिलाइज़र होता है वो देकर पानी दे दीजिए और फिर थोड़ा सा उसे एक दो दिन के लिए छाया में रखिए। तो इससे आपका जो पौधा होगा वो दोबारा से ग्रोथ करने लगेगा। फिर जो जैस जैसे ही बरसात का समय आता है, एक दो बारिश हो जाती है, फिर आप उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ही ज़रूरत है तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन रिपोर्टिंग करते समय आपको ध्यान रखना है उसकी किसी भी जड़ को छूना नहीं है। जितना बड़ा आपका गमला पहले था उससे थोड़ा सा बड़ा गमला आपको एक से डेढ़ इंच बड़ा गमला लेना है, फिर उसमें आपको रिपोर्टिंग कर देना है। जब आप जो पुराना गमला जितना बड़ा था उससे एक या दो इंच बड़ा जो गमला लेते हैं तो उसमें एक से डेढ़ साल आसानी से पौधा आपका ग्रो कर जाता है।
लास्ट में अगर आपके पौधे पर डिजीज़ का अटैक ज़्यादा होता है तो आप महीने में एक बार अपने पौधे पर हल्दी का पानी ज़रूर दें। इससे जो उसकी इम्यूनिटी होती है वो बढ़ जाएगी और उसमें डिजीज़ है वो ज़्यादा नहीं आएंगी। तो ऐसा आप महीने में एक बार कर सकते हैं। आप एक चम्मच हल्दी पाउडर को एक लीटर पानी में मिला लीजिए, आप उसको जड़ में भी दे दीजिए और उसका स्प्रे भी कर दीजिए। अगर आप जो टिप्स और केयर इस वीडियो में बताई गई है उसका आप यूज़ करते हैं और उसको फॉलो करते हैं तो आप अपने पौधे में कई सालों तक अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो बस इतना ही इस वीडियो में, फिर मिलेंगे नए वीडियो में।